इस editorial में हम बात करने वाले हैं इथोपिया के बारे में। The war within, within का मतलब होता है भीतर भीतर, कि भाई इथोपिया के भीतर युद्ध जैसे हालात हैं। तो वे युद्ध जैसे हालात क्यों हैं, इन सब की चर्चा हम इस editorial में करेंगे। The war within, कि इथोपिया के भीतर युद्ध के हालात हैं। Ethiopia needs a political solution, कि भाई इथोपिया को एक राजनीतिक समाधान की ज़रूरत है। कुल मिला के एक राजनीतिक संकट इथोपिया में बना हुआ है, तो एक समाधान इथियोपिया को चाहिए। रेस्टोरिंग, रेस्टोरिंग का मतलब होता है पुनः बहाल करते हुए, पुनः वापस जो है नॉर्मल स्थिति में किसी चीज़ को लौटाना, उसे कहा जाता है रेस्टोर करना, है ना। Restoring the balance among ethnicities and regions. Ethnicities का मतलब है यहाँ पे विभिन्न प्रजातियाँ, यानी कि इथियोपिया की जो विभिन्न प्रजातियाँ हैं, विभिन्न क्षेत्र हैं, उन सभी क्षेत्रों में और उन सभी विभिन्न प्रजातियों में एक संतुलन स्थापित करने की ज़रूरत है, एक संतुलन को पुनः बहाल करने की ज़रूरत है। आगे देखते हैं। When Abiy Ahmed became Ethiopia's Prime Minister in April 2018, कि 2018 में जब अबी अहमद इथोपिया के प्राइम मिनिस्टर बने, होप्स वर हाई, तो बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी, बहुत ज़्यादा आशाएं थी। That the former army intelligence officer, अब ये अबी अहमद जो है ना, ये फॉर्मर का मतलब होता है पूर्व, ये पूर्व सेना के एक इंटेलिजेंस ऑफिसर थे। तो सभी को जो है बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी जब ये प्रधानमंत्री बने। क्या उम्मीदें थी कि former intelligence officer would bring a new dawn, कि भाई ये जो अबी अहमद है ना, यह इथियोपिया के लिए एक नया सवेरा लेके आएंगे। डॉन, डॉन का मतलब होता है एक नया सवेरा, एक नई शुरुआत टू the country, कि भाई इथोपिया के लिए एक नई शुरुआत अबी अहमद लेके आएंगे। अभी है ना, इथोपिया जो कि जाना जाता है known for its ethnic fault line, Ethiopia जिसे कि जाना जाता है किस बात के लिए, प्रजातीय संघर्षों के लिए। फॉल्ट लाइन का मतलब है कि भाई ये ये कमियां हैं इथोपिया में, ये दोष हैं, है ना, ये खामियां हैं इथियोपिया में। तो क्या खामियां हैं इथोपिया में? इथोपिया में खामियां है कि इथोपिया प्रजातीय संघर्ष के लिए जाना जाता है, यहाँ पर विभिन्न प्रजातियां आपस में लड़ती रहती हैं। तो जब ये पहली बार प्राइम मिनिस्टर बने तो लोगों को बहुत सारी उम्मीदें थी कि इथोपिया में एक नई शुरुआत होगी अबी अहमद के प्राइम मिनिस्टर बनने से। अर्ली ऑन, शुरुआत में, अर्ली ऑन का मतलब होता है प्रारंभ में, शुरुआत में। ही रीच्ड आउट, रीच आउट का मतलब होता है पहुंचना, जैसे दूर दराज के क्षेत्र तक पहुंचना है ना, बहुत जो दूर दराज के लोग हैं उन तक अपनी पहुंच बनाना। He reached out through the political opposition. तो शुरुआत में हमें क्या देखने को मिला जब अबी अहमद प्रधानमंत्री बने, तो शुरुआत में जो है ये इनके जो राजनीतिक विरोधी थे उन तक पहुंचे, यानी कि उनसे बातचीत करने की कोशिश की।
Lifted curbs on the media, media पे है ना कि भाई ये जो भी मीडिया है हमारा, इस पे जो प्रतिबंध लगे हुए थे इथोपिया में, कर्व्स का मतलब होता है प्रतिबंध, रोक, तो मीडिया पे जो रोक लगी हुई थी ना उसको लिफ्ट कर दिया, उसको हटा दिया उस रोक को। And made peace with Eritrea, और इथोपिया की इरिट्रिया के साथ में हमेशा लड़ाई चलती रहती थी, तो इन्होंने इरिट्रिया के साथ में शांति को स्थापित किया। और इन सब कामों के लिए, मूव्स, मूव्स का मतलब है कदम, और इन सब कदमों के लिए, इन सब कामों के लिए that won him the peace Nobel in 2019, इन सब कामों के चलते 2019 में अबी अहमद को नोबेल पुरस्कार मिला। आगे देखते हैं, but things fell apart rather quickly, है ना, बट थिंग्स फेल अपार्ट, देखो इसका मतलब क्या है, फेल अपार्ट, फेल अपार्ट का मतलब होता है टूट कर गिर जाना, धराशायी हो जाना, कि भाई इन्हें नोबेल पुरस्कार मिला, अच्छे अच्छे काम इन्होंने किए, लेकिन फिर भी मामला जो है बिखर गया, मामला बिगड़ गया बहुत ही जल्दी। रादर क्विकली का मतलब है बहुत ही शीघ्रता से जो शांति इन्होंने स्थापित की, जो अच्छे कदम इन्होंने उठाए, वे सब अच्छे कदम जो है इनके बहुत जल्दी धराशायी हो गए। आगे देखते हैं, लास्ट वीक, पिछले सप्ताह में क्या देखने को मिला, मिस्टर अबीय डिक्लेयर्ड, कि ये जो इथोपिया के प्राइम मिनिस्टर है मिस्टर अबीय, इन्होंने घोषणा कर दी, डिक्लेयर्ड वार, युद्ध की घोषणा कर दी, war on the country's Tigray region, कि भाई ये जो इथोपिया है, इथोपिया जो देश है, इसका एक क्षेत्र है उसका नाम है टिग्रे, तो इस क्षेत्र में इन्होंने प्राइम मिनिस्टर ने क्या किया, युद्ध की घोषणा कर दी पिछले सप्ताह। विच इज रूल्ड, अब ये देखो टिग्रे रीजन के बारे में हमें बताया जा रहा है कि टिग्रे रीजन जो है भाई इसके बारे में हमें जानकारी दी जा रही है कॉमा लगा के, which is ruled by the powerful Tigray People's Liberation Front, कि भाई टिग्रे रीजन जो है उसमें शासन किया जाता है। रूल्ड बाय का मतलब है कि टिग्रे क्षेत्र जो है इसमें शासन किया जाता है किसके द्वारा, पावरफुल शक्तिशाली Tigray liberations, Tigray People Liberation Front TPLF के द्वारा, है ना, ये एक पार्टी है, इसके द्वारा टिग्रे क्षेत्र में शासन किया जाता है। और इस क्षेत्र में पिछले सप्ताह मिस्टर अबी अहमद ने युद्ध की घोषणा कर दी। In response to its attack on a federal military base in Tigray. अब देखो मिस्टर अबी अहमद ने टिग्रे क्षेत्र में युद्ध की घोषणा क्यों की, इसलिए कि प्रतिक्रिया देते हुए, in response to its attack, भाई क्या हुआ कि ये जो टीपीएलएफ है ना, इसने जो है अटैक कर दिया किस चीज पर, on a federal military base. Federal का मतलब होता है संघीय, है ना, मिलिट्री बेस इन टिग्रे, कि भाई जो अबी अहमद है उनकी सरकार का जो मिलिट्री बेस है, मिलिट्री बेस का मतलब होता है सैन्य आधार, जहाँ पे सेना का अपना जमावड़ा होता है, सेना के कैंप होते हैं। तो टिग्रे क्षेत्र में इथोपिया सरकार की सेना का एक कैंप था, उस कैंप के ऊपर टीपीएलएफ ने हमला कर दिया और इस हमले की प्रतिक्रिया स्वरूप मिस्टर अबी अहमद ने टिग्रे क्षेत्र में युद्ध की घोषणा कर दी। ये पूरा मामला है। आगे देखते हैं। The militia turned party, TPLF जो है यह एक नागरिक सेना थी, टर्न्ड पार्टी, और इसके बाद में यह एक राजनीतिक पार्टी में बदल गई, which was part of the coalition. और ये जो टीपीएलएफ थी यह एक संगठन का हिस्सा थी। कोलिशन का मतलब है संगठन, गठबंधन जो होता है ना, उस गठबंधन को कहा जाता है कोलिशन। तो एक गठबंधन का हिस्सा थी TPLF, that brought an end to the military dictatorship in 1991। 1991 तक इथोपिया में जो है मिलिट्री डिक्टेटरशिप, सैनिक तानाशाही हुआ करती थी। इस सैनिक तानाशाही को उन्नीस सौ इक्यानवे में समाप्त किया गया और जिस गठबंधन ने इस सैनिक तानाशाही को समाप्त किया उस गठबंधन का हिस्सा थी कौन? टीपीएलएफ। यही लिखा हुआ है पूरा, है ना। Had played a dominant role, तो ये जो टीपीएलएफ है हैड प्लेड, यह निभा चुकी थी क्या? A dominant role. Dominant role का मतलब होता है एक प्रमुख रोल, है ना, प्रधानतापूर्ण role in the country's ruling coalition, कि भाई कंट्रीज रूलिंग कोलिशन, कि भाई उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद में क्या हुआ कि भाई ये जो सैन्य तानाशाही थी वो समाप्त हो गई और इसके बाद में जो नई सरकार बनी है ना, जो नई गठबंधन सरकार बनी, उसमें टीपीएलएफ एक बहुत ही अहम रोल निभाया था। टीपीएलएफ ने एक बहुत ही अहम रोल निभाया था, निभा चुकी थी। आगे देखते हैं। The Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front, तो ये उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद में जब सैनिक तानाशाही समाप्त हुई इथोपिया में, तो नई जो गठबंधन सरकार बनी उस गठबंधन सरकार का नाम था Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front. Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front. Revolutionary का मतलब होता है क्रांतिकारी, है ना, डेमोक्रेटिक मतलब लोकतंत्र से संबंधित, फ्रंट का मतलब होता है मोर्चा। तो Ethiopian People's Revolutionary Democratic Front जो गठबंधन बना जब सैनिक तानाशाही समाप्त हो गई उन्नीस सौ इक्यानवे में, इसके बाद में जो गठबंधन सरकार बनी उस गठबंधन में टीपीएलएफ ने बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। After Mister Abiy came to power, after Mister Abiy came to power, Mister Abiy के सत्ता में आने के बाद ही पर्ज्ड, पर्ज का मतलब होता है निकाल देना, बाहर कर देना, the TPLF from senior government positions. तो देखो जब मिस्टर अबीय सत्ता में आए तो इन्होंने क्या किया, टीपीएलएफ के जो लोग थे उन्हें महत्वपूर्ण पदों से हटा दिया, निकाल दिया, फ्रॉम सीनियर गवर्नमेंट पोजीशन, कि भाई सरकार की जो पद होते हैं ना, बहुत सीनियर पद जो होते हैं, उन सीनियर पदों से टीपीएलएफ के लोगों को निकाल दिया गया जब मिस्टर अबीय सत्ता में आए। हिज पुश, पुश का मतलब होता है इस बात पे जोर देना, to concentrate more power, concentrate का मतलब है केंद्रित करना, more power in the hands of the government alienated the TPLF further, कि भाई इन्होंने क्या है बार बार इस बात के प्रयास किए कि ज़्यादा से ज़्यादा पावर सरकार के हाथ में रहे। मिस्टर अबीय जब से सत्ता में आए तब से इनकी कोशिश रही more power in the hands of the government, कि भाई ज़्यादा से ज़्यादा पावर जो है वह सरकार के हाथ में रहे। तो इस तरह के जो प्रयास थे ना मिस्टर अबी अहमद के, इन्होंने दूर कर दिया। एलिनेट का मतलब होता है दूर कर देना। The TPLF further, further का मतलब है और आगे। जब किसी हम कोई बात कर रहे हैं, कोई मैटर चल रहा है, उस मैटर में और आगे को अगर हम जोड़ना चाहते हैं ना, तो उसके लिए हम लगाते हैं फर्दर। तो क्या हुआ कि भाई टीपीएलएफ जो पार्टी थी और ज़्यादा दूर होती चली गई। क्यों? क्योंकि मिस्टर अबी अहमद जो थे वो इस तरह के प्रयास करते चले गए जिनके माध्यम से सरकार के हाथ में ज़्यादा से ज़्यादा पावर रहे। When the federal government postponed the general elections in August to 2021 citing the coronavirus pandemic. When the federal government, अब ये जो इथोपिया की संघीय सरकार है इसने पोस्टपोन कर दिया, स्थगित कर दिया किस चीज़ को? जनरल इलेक्शंस को, कि भाई अगस्त में ये जो जनरल इलेक्शन होने थे इथोपिया में, इन जनरल इलेक्शन को पोस्टपोन कर दिया गया 2021 तक। कारण क्या बताया गया? साइटिंग। साइटिंग का मतलब है हवाला देते हुए, कारण बताते हुए, रीजन बताते हुए। कारण क्या बताया गया? कोरोना वायरस पेंडेमिक। पेंडेमिक का मतलब है वैश्विक महामारी। कोरोना वायरस वैश्विक महामारी का हवाला देते हुए इथोपिया की संघीय सरकार ने जनरल इलेक्शन जो कि अगस्त में होने थे उनको पोस्टपोन कर दिया 2021 के लिए। तब क्या हुआ? टिग्रे पॉलिटिशियन, तो ये जो टिग्रे क्षेत्र है इसके जो राजनीतिज्ञ हैं, अक्यूज्ड हिम ऑफ, अक्यूज्ड के साथ में ऑफ प्रीपोजिशन आता है। अक्यूज्ड का मतलब होता है किसी पे आरोप लगाना। तो टिग्रे क्षेत्र के जो राजनेता हैं उन्होंने मिस्टर अबी अहमद पे आरोप लगाया किस बात का? Of a power grab and held election. उन्होंने टिग्रे क्षेत्र के जो राजनेता थे उन्होंने मिस्टर अबी अहमद पे आरोप लगाया कि आप, उन्होंने कहा कि मिस्टर अबी अहमद जो है वे सत्ता को, वे ताकत को पकड़ना चाहते हैं, पावर ग्रेब, ग्रेब का मतलब होता है किसी चीज को पकड़ना। एंड हेल्ड इलेक्शंस, और टिग्रे क्षेत्र के पॉलिटिशियंस ने अपने क्षेत्र में जो है चुनाव आयोजित करवाए, है ना, held election in September, September month में टिग्रे क्षेत्र में टिग्रे के पॉलिटिशियंस ने जो है चुनाव आयोजित करवाए इन द रीजन, है ना, टिग्रे क्षेत्र में। In defiance of Addis Ababa, Ethiopia की राजधानी का नाम है Addis Ababa. In defiance of, defiance का मतलब होता है किसी की, किसी के ऑर्डर को न मानना, किसी का विरोध करना। तो आदिस अबाबा की सरकार के विरोध में टिग्रे क्षेत्र के पॉलिटिशियंस ने सितंबर में चुनाव आयोजित करवाए। राइजिंग टेंशंस, राइजिंग टेंशंस का मतलब है बढ़ती हुई टेंशंस, है ना, बढ़ती हुई चिंताएँ। लेड टू, लेड टू का मतलब है कारण बनना, कारण होना। Led to an outburst last week, outburst का मतलब होता है फट पड़ना। जैसे हम बोलते हैं कि भाई कई समय से लोगों में गुस्सा भरा हुआ था, अचानक वो गुस्सा फट पड़ा, है ना, तो उसको बोला जाएगा आउटबर्स्ट, राइजिंग टेंशन। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि इथोपिया में टेंशन्स बढ़ती जा रही थी और ये टेंशन अचानक जो है फट पड़ी, है ना, लास्ट वीक, पिछले सप्ताह, with the attack on the base, कि टिग्रे क्षेत्र के जो लोग बाग थे उन्होंने क्या किया, आर्मी बेस पर, है ना, आर्मी के कैंप पे जो है हमला कर दिया। आगे देखते हैं।
द टिग्रेयंस, कि भाई ये जो टिग्रे क्षेत्र के जो लोग हैं उनके लिए कहा गया है टिग्रेयंस। हु मेकअप, मेकअप का मतलब है निर्मित करना। रफली एक अंदाजा अगर हम कहें, रफली का मतलब एक मोटा मोटा अगर हम बात करें, एक मोटी मोटी अगर हम बात करें, रफली अगर हम आइडिया निकालें तो 6% ऑफ इथोपिया's 110 मिलियन पीपल, कि भाई इथोपिया की जनसंख्या है 110 मिलियन, इस 110 मिलियन में से 6% लोग जो हैं वे हैं टिग्रेयंस, है ना, ये है एक मोटा मोटा आंकड़ा। Have traditionally enjoyed outsized influence, है ना, तो ये जो टिग्रेयंस हैं हैव ट्रेडिशनली, पारंपरिक रूप से इन्होंने जो है लाभ प्राप्त किया है ना, एंजॉयड का मतलब है यहाँ पे लाभ प्राप्त किया है। आउटसाइज्ड इन्फ्लुएंस, कि भाई ये जो टिग्रेयंस है इनकी जो जनसंख्या है, इनकी जनसंख्या का जो साइज है ना, उस साइज से बहुत ज़्यादा प्रभाव इनका सरकार पर रहा है। ये editorial कहना चाह रहा है। देखो ध्यान देना कि इथोपिया की जनसंख्या है 110 मिलियन, टिग्रेयंस के, टिग्रेयंस जो है इनकी जनसंख्या है इथोपिया की मात्र 6%, लेकिन फिर भी अपनी जनसंख्या के अनुपात में सरकार के ऊपर इनका बहुत ज़्यादा प्रभाव रहा है पारंपरिक रूप से, ट्रेडिशनली पारंपरिक रूप से। ये editorial कहना चाह रहा है ना। वेरेज जबकि, वेरेज जबकि द ओरोमोस, ये भी एक प्रजाति का नाम है, इथोपिया की एक प्रजाति का नाम है Oromos, the largest ethnic group, है ना, कि भाई ओरोमोस जो है यह सबसे बड़ी प्रजाति है इथोपिया की। हैव कंप्लेंट ऑफ, तो ओरोमोस जो है इस बात की हमेशा शिकायत करते हैं, इन्होंने ओरोमोस जनजाति के, जाति के जो लोग हैं वे इस बात की शिकायत करते हैं मार्जिनलाइजेशन। मार्जिनलाइजेशन का मतलब होता है हाशिए पर होना, है ना, कि भाई, भाई ये जो ओरोमोस लोग हैं इनका कहना है कि भाई हमारी स्थिति बहुत ही कमज़ोर है, हम बहुत ही मामूली हैं, हम बहुत ही हाशिए पे हैं, और जबकि हम सबसे ज़्यादा हैं जनसंख्या की दृष्टि से। मिस्टर अबी, अब मिस्टर अबी जो हैं, जो कि वर्तमान में एक तरीके से आप कह सकते हो कि नेपाल की सरकार के प्रमुख हैं, एन ओरोमो, अब ये क्या है, ओरोमो जाति से संबंधित है, है ना, ये भी एक ओरोमो है। हैज सेड, ये कह चुके हैं, क्या कह चुके हैं, his mandate is to place Ethiopia's interest over the regions. His mandate, यहाँ पे हिज मैंडेट से मतलब है कि मिस्टर अबी ने कहा है कि भाई उनकी जो अथॉरिटी है, उनकी जो सरकार है, इज टू, इज टू का मतलब है उनको ऐसा करना है। देखो is to, are to, M to, इसका मतलब होता है कि हम किसी अरेंजमेंट को दिखाना है, दिखाते हैं कि भाई ऐसा होना है, ऐसा करना है, है ना, कि भाई प्राइम मिनिस्टर को ऐसा करना है, मुझे अपना काम निपटाना है। कोई अरेंजमेंट को अगर आप दिखाना चाहते हैं ना तो उसके लिए हम प्रयोग करते हैं is to, are to, M to. तो मिस्टर अबी ने कहा है कि भाई उनकी जो सरकार है उन्हें करना है, क्या करना है, is to place Ethiopia's interest, कि भाई इथोपिया के जो हित हैं उन्हें प्राथमिकता देनी है बजाय इथोपिया के किसी पर्टिकुलर क्षेत्र के। इथोपिया के प्राइम मिनिस्टर ने कहा है कि भाई उनका काम है कि सारे की सारे इथोपिया के हितों को वरीयता दी जाए बजाय इथोपिया के किसी पर्टिकुलर क्षेत्र के। ओवर का मतलब है कि भाई इसके बजाय इसको प्राथमिकता दी जाए।
एंड करेक्ट, और क्या कहा है मिस्टर अबी अहमद ने, उन्होंने कहा है कि भाई उनकी प्राथमिकता and correct the uneven distribution of power. Uneven का मतलब है असमान, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर, कि भाई पूरे इथोपिया में जो एक तरीके से शक्ति का वितरण जो कि असमान है उसको करेक्ट करना है, ये काम भी किसका है, इथोपियन सरकार का, ऐसा मिस्टर अबी अहमद ने कहा। आगे देखते हैं। बट हिज एक्शंस, लेकिन जो मिस्टर अबी अहमद है उनके जो एक्शंस हैं, उनके जो काम हैं, ऑफन, अक्सर हम उनके कामों के बारे में देखते हैं, प्रोड्यूस्ड का मतलब है पैदा करना, क्रिएट करना, अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंसेस, कॉन्सिक्वेंस का मतलब होता है प्रतिकूल परिणाम। देखो इंटेंडेड का मतलब है जैसा आपका इरादा था, अनइंटेंडेड का मतलब है कि भाई ऐसा आपका इरादा नहीं था। तो ज़्यादातर हमें क्या देखने को मिला है, मिस्टर अबी अहमद ने जो भी कदम उठाए हैं उन कदमों के हमें गैर इरादतन प्रतिकूल परिणाम देखने को मिले, यानी कि कदम तो उन्होंने अच्छे उठाए लेकिन उनके परिणाम प्रतिकूल आए, यानी कि उनका इरादा ऐसा नहीं था कि गलत परिणाम आए, लेकिन कई बार हमें देखने को मिला कि मिस्टर अबी अहमद ने जो कदम उठाए उनके परिणाम हमें गलत देखने को मिले, प्रतिकूल देखने को मिले। In the Oromo region, Oromo क्षेत्र की अगर हम बात करें, हिज क्रिटिक्स कंप्लेन कि ओरोमो क्षेत्र में मिस्टर अबी अहमद के जो आलोचक हैं वे इस बात की शिकायत करते हैं that he is trying to, कि मिस्टर अबी अहमद कोशिश कर रहे हैं किस बात की, टू ग्रेब मोर पावर्स, कि मिस्टर अबी अहमद ओरोमो क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा पावर को पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं। ग्रेब का मतलब है पकड़ना, फॉर द फेडरल गवर्नमेंट, कि मिस्टर अबी अहमद संघीय सरकार के लिए ओरोमो क्षेत्र में ज़्यादा से ज़्यादा पावर को पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं, ऐसा ओरोमो क्षेत्र के जो आलोचक है ना मिस्टर अबी अहमद के, उन आलोचकों का कहना है। वाइल, जबकि द टिग्रेयंस अक्यूज हिम, जबकि टिग्रेयन क्षेत्र के जो लोग हैं वे मिस्टर अबी अहमद पे आरोप लगाते हैं। अक्यूज ऑफ का मतलब है आरोप लगाना किसी पर। टेकिंग अवे, टेक अवे का मतलब होता है किसी चीज को छीन लेना, देयर राइट्स, जबकि टिग्रेयन लोगों का कहना है कि मिस्टर अबी अहमद जो है उन्होंने उनके अधिकार छीन लिए हैं ना। टिग्रेयन लोगों का कहना है कि भाई मिस्टर अबी अहमद ने हमारे अधिकार छीन लिए हैं। आगे देखते हैं, अर्लियर दिस ईयर, इस साल की शुरुआत में हमें क्या देखने को मिला, डेडली प्रोटेस्ट। डेडली का मतलब होता है बहुत ही ज़्यादा घातक, प्रोटेस्ट का मतलब है विरोध, ब्रोक आउट, ब्रोक आउट का मतलब है फैलना, भड़क जाना, जैसे दंगे भड़क जाएं, दंगे फैल जाएं, उसको बोला जाता है ब्रेक आउट या ब्रोक आउट, है ना, अचानक से फैल जाना किसी चीज़ का। तो इस साल की शुरुआत में हमें क्या देखने को मिला, डेडली प्रोटेस्ट्स ब्रोक आउट, कि after the singer Hachalu Hundessa an Oromo, कि भाई एक सिंगर था, एक सिंगर थे यहाँ के इथोपिया के बहुत ही प्रसिद्ध, उनका नाम था हाचालू हुंदेसा, ये ओरोमो जाति से, ओरोमो जाति से संबंधित थे। Was shot dead in Addis Ababa, इनको गोली मार दी गई अदिस अबाबा में, कि भाई बहुत ही फेमस सिंगर हाचालू हुंदेसा जो कि ओरोमो जाति से संबंधित थे, इनको आदेश अबाबा में जो है गोली मार दी गई। तो इसके बाद में बहुत ही भयानक विद्रोह इथोपिया में फैल गए, भड़क उठे, बहुत ही ज़्यादा विद्रोह जो है, बहुत ही घातक विद्रोह इस साल की शुरुआत में भड़क उठे। नाउ, अब With the decision, now with his decision to bomb Tigray, कि भाई अब अभी हाल ही में जो मिस्टर अबी अहमद है इन्होंने डिसीजन लिया, क्या डिसीजन लिया है, टू बॉम्ब टिग्रे। यहाँ पे बॉम्ब का मतलब है गोलीबारी करना, है ना, बमबारी करना टिग्रे, कि भाई टिग्रे क्षेत्र पर बमबारी करने का जो डिसीजन मिस्टर अबी अहमद ने अभी हाल ही में लिया है। Mister Abiy has declared war on his people, तो इस डिसीजन के साथ में मिस्टर अबी जो है उन्होंने अपने लोगों के ऊपर ही युद्ध की घोषणा कर दी है। Has declared war on his people at a time, और एक ऐसे समय पे व्हेन एथनिक टेंशंस, एक ऐसे समय पे जब इथोपिया में प्रजातीय संघर्ष जो है, है ना, वह ethnic tensions are running high, कि भाई इथोपिया में प्रजातीय टेंशंस, प्रजातीय संघर्ष बहुत ही ज़्यादा चल रहा है। रनिंग हाई का मतलब है बहुत ही ज़्यादा मात्रा में प्रजातीय संघर्ष इथोपिया में चल रहे हैं। ऐसे समय में उन्होंने जो बमबारी करने के आदेश दिए हैं तो एक तरीके से उन्होंने जो है युद्ध छेड़ दिया है। ही मे बी ट्राइंग, हो सकता है वे प्रयास कर रहे हो, मे बी कि भाई हो सकता है ऐसा क्या, trying to send a strong message, हो सकता है कि वे एक कठोर संदेश, है ना, कि भाई एक मजबूत संदेश देना चाहते हो टू द रिबेल, कि भाई जो भी विद्रोही है ना टिग्रेन क्षेत्र में, to rebel politicians of the Tigray region, कि टिग्रे क्षेत्र के जो पॉलिटिशियंस हैं, है ना, जो विद्रोही पॉलिटिशियंस हैं, हो सकता है उन विद्रोही पॉलिटिशियंस को एक कड़ा संदेश मिस्टर अबी अहमद देना चाहते हो, इसलिए उन्होंने जो है बमबारी की हो। That patience is wearing thin, देखो वियर थिन का मतलब होता है और भी ज़्यादा कमज़ोर हो जाना, कि भाई हो सकता है मिस्टर अबी अहमद टिग्रे क्षेत्र के पॉलिटिशियंस को दिखाना चाहते हो कि भाई अब इससे ज़्यादा हम बर्दाश्त नहीं कर सकते, कि पेशेंस की सीमा होती है कि अब पेशेंस खत्म होता जा रहा है, पेशेंस इज वियरिंग थिन, कि भाई पेशेंस जो है पतला पड़ता जा रहा है, कि अब पेशेंस जो है इथोपियन सरकार जो है या मिस्टर अबी अहमद जो है वे ये कहना चाहते हैं टिग्रेन क्षेत्र के पॉलिटिशियन से कि भाई ठीक है आप जो है लगातार ये जो उधम मचा रहे हैं ना, इसको अब हम ज़्यादा बर्दाश्त नहीं कर सकते। बट इफ़ ही थिंक्स, लेकिन अगर मिस्टर अबी अहमद सोचते हैं अ मिलिट्री कैंपेन, कि एक सैन्य अभियान, कैंपेन का मतलब होता है अभियान, कि भाई अगर मिस्टर अबी अहमद सोचते हैं कि एक सैन्य अभियान वुड सॉल्व द कॉन्फ्लिक्ट, कि उसके माध्यम से, कॉन्फ्लिक्ट का मतलब है संघर्ष, कि विभिन्न संघर्ष जो कि इथोपिया में चल रहे हैं उन संघर्षों की समाप्ति सैन्य अभियान से हो जाएगी, है ना, कि बिटवीन इथनिसिटीज एंड रीजन्स, सैन्य संघर्ष है ना, विभिन्न प्रजातियों के बीच में और विभिन्न क्षेत्रों के बीच में जो सैन्य संघर्ष चल रहे हैं उनकी समाप्ति मिलिट्री कैंपेन से हो जाएगी। अगर मिस्टर अबी अहमद ऐसा सोचते हैं तो वे गलत सोचते हैं। He could be well mistaken, हो सकता है वे गलती में हों, है ना, कि अगर वे ऐसा सोचते हैं कि सैनिक कार्यवाही से इथोपिया में जो संघर्ष चल रहे हैं वे संघर्ष समाप्त हो जाएंगे तो वे बहुत ही बड़ी गलतफहमी में हो सकते हैं ना, ये गलतफहमी हो सकती है। आगे देखते हैं।
द रीजन्स, कि भाई जो विभिन्न क्षेत्र हैं, द रीजन्स है ना, जो विभिन्न क्षेत्र हैं इथोपिया के, largely divided on ethnic lines, कि भाई इथोपिया के जो विभिन्न क्षेत्र हैं वे प्रमुखतया बटे हुए हैं। किस बात को लेकर बटे हुए हैं? इथनिक लाइंस का मतलब है कि भाई इथोपिया में ज़्यादातर जो जनसंख्या है वह प्रजाति को लेकर बटी हुई है, कि कोई हो गई ओरोमा प्रजाति है ना, कोई होगी, कोई हो गई टिग्रिन प्रजाति है ना। तो इस तरह से एक तरीके से आप कह सकते हो कि इथोपिया के ज़्यादातर जो क्षेत्र हैं वे प्रजातीय रेखाओं के आधार पर बटे हुए हैं। Have militias that cut, have militias, तो ये जो विभिन्न प्रजातियां हैं ना, हैव मिलिशियास, इनकी अपनी नागरिक सेनाएं हैं। Have militias that cut their teeth in the struggle. देखो कट योर टीथ है ना, कट वंस टीथ का मतलब होता है अपना पहला अनुभव प्राप्त करना। कट वंस टीथ का मतलब होता है कि भाई किसी भी काम में आपने पहली बार कब शुरुआत की है ना, आपका पहला अनुभव, उसको कहा जाता है कट देयर टीथ। तो इथोपिया में ज़्यादातर जो है इथनिक कम्युनिटीज़ हैं, नागरिक सेनाएं हैं विभिन्न क्षेत्रों में, और ये जो विभिन्न नागरिक सेनाएं हैं इन्होंने अपना पहला अनुभव प्राप्त किया कहाँ पर? इन द स्ट्रगल, संघर्ष में, अगेंस्ट द जनता। अब ये जो शब्द लिखा हुआ है ना जनता, इसका मतलब समझते हैं कि इसका मतलब क्या होता है कि भाई एक तो यहाँ पे दो शब्द थे हमारे, एक तो देखो जनता, जनता का मतलब होता है एक सैनिक सरकार, सैन्य सरकार उसको है ना, एक, एक मिलिट्री गवर्नमेंट, उसको कहा जाता है जनता। भाई जब क्या होता है कि कभी-कभी क्या करती है सेना है ना, वो क्या करती है देश की सरकार को अपनी ताकत के माध्यम से कब्जे में ले लेती है, और इस प्रकार से जो सैनिक सरकार बनती है उसे कहा जाता है जनता। तो इथोपिया में कई सारे ग्रुप हैं, कई सारी नागरिक सेनाएं हैं जिन्होंने क्या किया कि भाई ये जो मिलिट्री सेना थी ना उन्नीस सौ इक्यानवे तक जो मिलिट्री सेना हुआ करती थी, उस सेना के खिलाफ स्ट्रगल करके इन मिलिशियास ने अपने पहले अनुभव को प्राप्त किया। यानी कि धीरे धीरे लड़ाई में एक्सपर्ट हो गए। लेकिन मिलिशिया, कई नागरिक सेना है इथोपिया में, ये नागरिक सेना कैसे बनी? सबसे पहले इन्होंने अपना अनुभव प्राप्त किया कि इथोपिया में सैनिक सरकार हुआ करती थी, उस सैनिक सरकार के खिलाफ स्ट्रगल करके इन्होंने अपना पहला अनुभव प्राप्त किया। आगे देखते हैं, Instead of bombing his own country, instead of का मतलब है के बजाय, बॉम्बिंग का मतलब है एक तरीके से बमबारी करना, हिज ओन कंट्री, कि भाई अपने ही देश पर बमबारी करने के बजाय mister Abiy should reach out, mister Abiy को पहुंचना चाहिए। रीच आउट का मतलब है पहुंच, दूर दराज के क्षेत्रों में पहुंचना है ना। शुड का मतलब ऐसा करना चाहिए, उन्हें क्या करना चाहिए कि भाई उन्हें पहुंचना चाहिए। कहाँ पहुंचना चाहिए? टू रीजनल पॉलिटिकल लीडरशिप, कि टिग्रेन क्षेत्र के क्षेत्र, टिग्रेन क्षेत्र के जो राजनेता हैं, वहाँ की जो लीडरशिप है, उन लोगों से उन्हें बातचीत करनी चाहिए। स्पेशली द टीपीएलएफ, खास करके टीपीएलएफ पार्टी से जुड़े हुए जो नेता हैं उनसे मिस्टर अबी अहमद को बात करनी चाहिए। फाइंड कॉमन ग्राउंड, एक समान आधार निकालने की कोशिश। कॉमन ग्राउंड का मतलब होता है कुछ ऐसी बातें जिस पर दोनों पार्टीज सहमत हो जाएं, है ना, कुछ ऐसी बातें जिस पे दोनों पार्टीज सहमत हो जाएं, तो ऐसे आधार ढूंढने की कोशिश करनी चाहिए। एंड रन द कंट्री, और सरकार और देश को चलाना चाहिए, मिस्टर अबी अहमद को देश को चलाना चाहिए।
पीसफुली, शांतिपूर्ण ढंग से, by restoring the balance. Restoring का मतलब है पुनः बहाल करते हुए, है ना, पुनः नॉर्मल स्थिति में लाते हुए, द बैलेंस, कि भाई मिस्टर अबी अहमद जो है उन्हें संतुलन स्थापित करने की कोशिश करनी चाहिए। किनके बीच में? बिटवीन इथनिसिटीज। इथनिसिटीज का मतलब है विभिन्न प्रजातियों के बीच में, एंड रीजन्स, और विभिन्न क्षेत्रों के बीच में। तो मिस्टर अबी अहमद जो है उन्हें इथोपिया के विभिन्न क्षेत्रों के बीच में, विभिन्न प्रजातियों के बीच में संतुलन स्थापित करने की कोशिश करनी चाहिए और जो है शांतिपूर्ण तरीके से जो है समस्याओं का समाधान करने की कोशिश करनी चाहिए। इस तरह से उन्हें अपने देश को चलाना चाहिए। एंड और क्या करना चाहिए मिस्टर अबी अहमद को? डिसेंट्रलाइजिंग। डिसेंट्रलाइजिंग का मतलब है विकेंद्रीकरण, कि भाई एक तो होता है केंद्रीकरण, कि जब सत्ता पूरी की पूरी जो है केंद्र सरकार के हाथ में होती है, केंद्र सरकार के कंट्रोल में होती है। जब केंद्र सरकार सत्ता को जो है डिवाइड करती है, क्षेत्रीय लोगों तक भी सत्ता को पहुंचाती है, तो उसे कहा जाता है डिसेंट्रलाइजेशन। तो मिस्टर अबी अहमद को क्या करना चाहिए? पावर को डिसेंट्रलाइज करने की कोशिश करनी चाहिए द फेडरल गवर्नमेंट, कि इथोपिया की जो फेडरल गवर्नमेंट है, इथोपिया की जो संघीय सरकार है, उस संघीय सरकार को मिस्टर अबी अहमद को जो है क्या करना चाहिए, उसका विकेंद्रीकरण करना चाहिए।